तो लेकिन मैं आज वाट नमर एक की बात करूंगा कि यहाँ पे 10 साल से पानी की काफी ज़्यादा किलत है जबकि आज आज हमें रोड पे आना पड़ा क्योंकि पानी की बहुत ज़्यादा किलत है इवन पानी पीनी के लिए भी पानी नहीं है आज हम मजबूर होके हमारी माएं कुछ विद्वाएं जिनके अभी एक महीना भी नहीं हुआ गदर में गुदरे हुए उनके पती को वो भी आज हमारे साथ सडकों में बेटे हैं अफसोस की बात ही कि आज कोई सुनने वाला नहीं है कोई सुनवाई नहीं है कई बार जो है इनके AEE, इनके JEE जो आज भी आपने देखा अभी मोके पर ये लोग आए आज फिर से इन्होंने वही आश्वासन दिया कि हमें दो दिन दिये जाएं, तिसरे दिन आपको पानी आ जाएगा लेकिन बदकिस्मती है कि हम लोग जो है, हम भी कहीं न कहीं जो है गहरी नीन में है क्योंकि इनको पता है कि अगर हम पानी न दें तो लोग भी बाहर नहीं आएंगे लोगों की जुबाँ पे ताले लगे हुए हैं ऐसी बात नहीं है हम आज बाहर आये हमने प्रोटेस्ट किया और यहां पे हमारी जमुकश्मीर पॉलीस भी थी यहां पे डिपार्टमेंट भी था आज हमने इनको स्क्रिफ दो दिन की महलत दी है अगर दो दिन के अंदर अंद कि अगर इन्होंने दो दिन के अंदर अंदर पानी नहीं दिया मैं आपकी वसादत से आपकी मातियम से यहां की जिला इंतिजामिया यहां की पॉलिस इंतिजामिया से गुजारिश करूँगा कि अगर इन्होंने हमें पानी नहीं दिया इन्होंने भी हमें आश्वासन दिय कि जनाब दो दिन डिपार्टमेंट को दिये जाएं, जबकि दो दिन करते-करते, इन्होंने हमें 10 साल गुजान दिये हैं। यह जो आपके डिमांड या पूरी नहीं होगी, आप क्या करें जाएं। देखिए हमने कहा कि आगर दो दिन के बाद हमारी डिमांड पूरी नहीं हुई तो तीसरे रोज हम आपके सामने फिर सडकों में आऊंगे और हम इनके जो दफ्तर हैं, इनके दफ्तरों पर तलाम आदे हैं।